हेलो फ्रेंड वाइल सियानी की दवासी एक ऐसी बिमारी होती है जिसको भी होती है वो काफी ज्यादा कश्क सहता है और इस बिमारी के अंदर ब्लीडिंग की प्रॉब्लम सबसे ज्यादा होती है इसलिए हमें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए इन सारी चीज़ों को हमें अपने माइंड में रखना चाहिए इसलिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको सेवन करनी चाहिए बावासीर के दोरान दोस्तों अगर आपको पायस की भिमारी है तो आपको अपने खाने पीने पर बहुत ज्यादा नियंतरण करना होगा ऐसी चीजों का सेवन करें जिनके अंदर फाइबर की मातरा ज्यादा हो क्योंकि बहुत ज्यादा खाना आपके लिए काफी ज्यादा प्रॉब्लम पैदा कर सकता है इसी लिए ऐसी चीजों का सेवन ही करें जिनके अंदर फाइबर ज्यादा हो ताकि आपकी भूग भी मर जाए और कम खाना खाकर भी आप संतुष्ट हो जाए इसी के साथ साथ साबूत अनाच का सेवन भी ज्यादा से ज्यादा करें आप चाहें तो साबूत अनाच को पाने में भीगो कर और उसके बाद उसका सेवन कर सकते हैं या फिर सबजिया बना कर उसके तौर पर भी उसका सेवन कर सकते हैं Beans, हरे पत्तेदार सबजियां, fruit इन सब का सेवन ज्यादा से ज्यादा करिए और सबसे ज्यादा ध्यान आपको देना होगा liquidity पर यानि की पानी पर पानी का सेवन आप जितना हो सके उतना करिए ताकि आपको bleeding की problem से थोड़ी सी निजाब मिल पाए सो दोस्तों इन सारी चीजों पर ध्यान रखियो और अगर आपको पायल्स की बिमारी है तो आप उचे दॉक्टर से दिखा कर सही दवाओं के साथ इस डाइट को भी ध्यान में रखिये मेरी ब्यूटी और हेल्स से रिलेटीड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए